स्पोर्ट्स के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फुटबॉल की अगर बात करें तो फुटबॉल में मारपीट और हाथापाई की अगर बात करें तो यूरोप में ये बड़ा कॉमन तरीके का है और इसी तरीके का एक और इंसिडेंट जो है वो फिर से हुआ है। इस बार टर्की में सुपर लीग, टर्की में जो लीग कहलाती है वो रहती है सुपर लीग, और वहाँ पर कई सारे क्लब्स हैं जो खेलते हैं। कल भी दो क्लब्स के बीच में मुकाबला था और उन दोनों क्लब्स के बीच में फिर से कुछ गर्मा गर्मी हुई और नतीजा जो है वो REFREE को भुगतना पड़ा, क्योंकि REFREE ने फाइनल विसल जब ब्लो की लास्ट में और जब फाइनल विसल बजी उसके बाद में एक क्लब के प्रेसिडेंट अचानक से मैदान में घुस गए। अब मैदान में मैनेजर्स का तो समझ में आता है कि ठीक है players से जुड़े रहते हैं, वहीं खड़े रहते हैं आसपास में, लेकिन क्लब के जो प्रेसिडेंट हैं वो अगर यहाँ पर आ जाए और वो मारपीट करने लगे, ये एक बड़ी बात होती है। खैर फटाफट आपको बता देते हैं, दो क्लब्स के बीच में मैच था, अंकारा गुचू के बीच में कल मैच हुआ था और अगर बात करें तो रिजेस्पोर, ये दो क्लब्स हैं जिनके बीच में मैच हुआ था और इन दोनों क्लब्स में अंकारा गुचू ने पहले गोल स्कोर कर दिया और रिजेस्पोर ने लास्ट मिनट रहते अपना इक्वलाइजर जो है वो कर लिया। तो उसके बाद में हुआ ये कि जब फाइनल विसल उसी समय बज गई संतानवें मिनट में, तो वहां पर होता ये है कि फारूक कोचा जो कि अंकारा गुचू के प्रेसिडेंट हैं वो अचानक से मैदान में घुस जाते हैं। साथ ही साथ अंकारा गुचू के जितने भी फैंस हैं वो पिच को इन्वेड कर जाते हैं उस समय और पूरे पिच में उनके फैंस जो है वो नजर आते हैं। तो इस समय होता यह है कि जैसे ही फैंस वहां पर आ जाते हैं, समझ में नहीं आता कौन किसके तरफ जा रहा है, कौन किसके तरफ नहीं जा रहा, और प्रेसिडेंट अचानक REFREE के पास आते हैं, REFREE तो सीटी बजाते रहते हैं और उनके आंख के नीचे पे उनको पंच मारते हैं और जैसे ही कोचा उनको पंच मारते हैं REFREE गिर जाते हैं नीचे, और जैसे ही REFREE गिरते हैं उसके बाद तो पता ही नहीं चलता कि कौन उन्हें लात मार रहा है, कौन घूंसे मार रहा है, कौन पीठ में वार कर रहा है, कौन पेट पे वार कर रहा है। और किसी तरीके से किसी तरीके से हालिल उमुत जो कि REFREE हैं वो बच बचा के नीचे चले जाते हैं, ड्रेसिंग रूम चले जाते हैं, अपने रेफरीज रूम चले जाते हैं, जहां पर वो बच बचा के वहां पे अपने आप को सेफ कर लेते हैं, लेकिन उनको इंजरीज काफ़ी आ गई। तो इसके बाद में हुआ ये है कि टर्की के जो प्रेसिडेंट है तैयब एर्दोगान, उन्होंने ये फैसला लिया कि भाई जो भी इस चीज़ में इन्वॉल्व रहा, इस सीन में इन्वॉल्व रहा, उन सबको डिटेन करा जाएगा। और सबसे पहले फारूक गुचू, फारूक कोचा की अगर बात करें तो उनको सबसे पहले डिटेंशन उनके ऊपर आया है और साथ ही साथ दो लोगों को और अरेस्ट किया है। और शायद ये भी हो सकता है कि इस क्लब से जो लोग जुड़े हैं, जो बाहर से आए हुए हैं, यानी क्लब्स जिनको बाहर, जो दूसरे कंट्रीज के हैं लेकिन इस क्लब के साथ काम कर रहे हैं, उन सबको वापस भेज दिया जाएगा। ये भी खबर है क्योंकि उसमें ये कहा गया है भाई the Turkish Football Federation has decided to suspend all games in all leagues indefinitely. तो यानी जितने भी मैच हैं अब सारे suspend हो गए इन दोनों क्लब्स की गलती के कारण। अब the related club, the club chairman, club officials and all those guilty of attacking REFREE Umut Meler will be punished in the strongest terms possible. तो अभी तो फिलहाल ये चीज़ आई है, लेकिन और क्या बड़ी इस पर फैसला लेते हैं वो आना बाकी है। इंटीरियर मिनिस्टर यानी कि उनके होम मिनिस्टर की अगर बात करें तो अर, अ, अली येरलिकाया की अगर बात करें, उन्होंने ट्विटर पे जाके ये सारी चीज़ कही है और कहा है Turkish football has been punched shamefully tonight, everyone involved in this incident will pay the price. उसमें उन्होंने ये चीज़ कही भी है। और ये जो REFREE हैं ये सैंतीस साल के REFREE हैं, यंग REFREE हैं, लेकिन इन्होंने चैंपियंस लीग में भी कई मैचों में REFREE बने हैं और होम लीग में भी कई मैच में REFREE बने हैं, लेकिन यूएफा के टॉप नॉच रेफरीज की लिस्ट में आते हैं। मिलर की अगर बात करें, इवन फीफा के टॉप नॉच REFREE लिस्ट में ये भी आते हैं उमुत मिलर, क्योंकि यंग हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छा इनका एनालिसिस रहता भी है। तो ये सारी चीज़ हैं। अब अंकारा गुचू ग्यारहवीं स्टैंडिंग पे है और अगर बात करें रेजिस्पोर वो उनसे ऊपर है, पॉइंट्स रैंकिंग में उनसे ऊपर है। तो ये सारी चीज़ें हुई थी। हालांकि ये स्पोर्ट्समैनशिप के बिल्कुल खिलाफ हैं जो सारी चीज़ें हुई हैं और स्पोर्ट्स के खिलाफ हैं। आने वाले समय में उम्मीद तो यही है कि कुछ ऐसे कदम उठाए जाएं यूएफा फीफा की तरफ से जो कि इन सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सके, क्योंकि कुछ देश ऐसे हैं जैसे कि यहाँ पर भी इंडोनेशिया की अगर बात करें, एशिया में, एशिया रीजन में इंडोनेशिया की अगर बात करें, उधर टर्की की अगर बात करें, तो कुछ ऐसे जगह हैं जहां पर बहुत ज़्यादा वॉयलेंट हो जाते हैं फैंस और उनके लोग जो हैं बहुत ज़्यादा वॉयलेंट हो जाते हैं और उसके साथ ही साथ मारपीट इस कदर होती है जैसे कि जिस पर जान पर आप, आप बनती है, उसमें कई लोग अपनी जान भी, जान का नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो जाता है ऐसे गेम्स में। हैं तो ये गेम्स, लेकिन जब इसे बहुत ज़्यादा अलग तरीके से देखा जाने लगता है तो फिर बहुत ज़्यादा भारी नुकसान भी होने लगता है। तो कुछ ना कुछ ऐसे रूल्स की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है जो इन सब चीज़ों को कंट्रोल कर सके। खैर, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा हो और अगर लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। स्पोर्ट्स तक के ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें क्योंकि इसमें तमाम खबरें जो है अवेलेबल रहती हैं, तो वहाँ पर भी आप जाके ढेर सारी न्यूज़ पढ़ सकते हैं।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।